मोदी सरकार ने CAA लागू कर दिया है और ये फैसला पश्चिम बंगाल की राजनीति में एक बड़ा उलटफेर लाकर रख सकता है। ये मास्टर स्ट्रोक है खासतौर पर पश्चिम बंगाल के लिए। कैसे, यही मैं आपको आज इस वीडियो के जरिए बताऊंगी, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। और इसमें News18 की रिपोर्ट का हम जिक्र करेंगे, इसलिए उस रिपोर्ट में क्या कुछ सामने आया है ये भी मैं आपको बताऊंगी। देखिए, पश्चिम बंगाल में लोकसभा की 42 सीटें हैं, जहां पर मुख्यमंत्री Mamata Banerjee ने अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। लेकिन CAA के लागू होते ही वहां की करीब 8 ऐसी लोकसभा सीटें बताई जा रही हैं जिन पर सीधा असर दिखाई देगा और वहां बढ़त अब बीजेपी को मिलती हुई नजर आ रही है। बढ़त इसलिए क्योंकि यहां पर तमाम ऐसे समुदाय के लोग रहते हैं जिन पर CAA के लागू होने का असर पड़ेगा। और आप जानते हैं कि बीजेपी समय-समय पर अलग-अलग राज्यों में वहां सर्वेज कराती रहती है और उन सर्वे के आधार पर जो जानकारी सामने आती है, जो नतीजे वहां से निकलकर सामने आते हैं, सर्वे रिपोर्ट में जो बातें सामने आती हैं, उसके आधार पर कई अहम फैसले बीजेपी लेती रहती है। और यही CAA को लागू करने के पीछे का एक बड़ा कारण भी माना जा रहा है। News18 की रिपोर्ट में जो जिक्र किया गया है जिस बात का, वो मैं आपको एक एक करके अब बता दूं कि देखिए, चुनाव से ठीक पहले आखिर CAA लागू करने का फैसला पश्चिम बंगाल के लिए मास्टर स्ट्रोक कैसे है, बीजेपी कैसे यहां पर अलग-अलग लोकसभा क्षेत्रों में बढ़त बनाने जा रही है, उसे आप समझिए। यहां पर आपको ये बता दें जरूर कि केंद्र सरकार ने 4 साल पहले यहां इस कानून को पास तो करवा लिया था, लेकिन लागू नहीं किया गया था। और अब ऐन चुनाव से पहले जब हम लोकसभा चुनाव के मुहाने पर खड़े हैं, तब इस CAA को लागू कर दिया गया है। अब यहाँ पर सूत्र जो बता रहे हैं, News18 को जो जानकारी सूत्रों की तरफ से मिली है और जो सर्वे रिपोर्ट सामने आया है, जो कि सर्वे बीजेपी ने ही कराया था, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से राज्य में यानी पश्चिम बंगाल के सीमाई जो इलाके हैं वहां पर यह सर्वे कराया गया और सर्वे में ये जानकारी सामने आई कि ये भी बताया गया कि बांग्लादेश के जो हिंदू समुदाय के साथ काम करने वाले बीजेपी के वर्कर्स हैं, उन्होंने भी बड़ी जानकारी साझा की। और इसी जानकारी के बाद ये फैसला लिया गया कि बीजेपी के इस सर्वे में इस बात का जिक्र था कि CAA के लागू होने का असर नाडिया और उत्तर 24 परगना, ये तमाम वो जिले जिस पर सीधा असर पड़ेगा और लोकसभा की सीटें वहां पे प्रभावित होंगी और यहां बीजेपी बढ़त बना लेगी। इसके अलावा उत्तर बंगाल की भी ऐसी 2 से 3 सीटें कही जा रही हैं जहां पर सीधा असर इसका दिखाई देगा और फायदा सीधे-सीधे भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा। अब ये समझिए कि उत्तर बंगाल में मातुआ और राजवंशी के साथ-साथ यहाँ पर उत्तरी बंगाल में नामशूद्र समुदाय भी CAA से प्रभावित हो रहा है, लाभान्वित हो रहा है, उन्हें यहाँ पर नागरिकता मिलने जा रही है, जिसके बाद ये जो वोट की राजनीति हम कह रहे हैं, वोट बैंक में सीधे सीधे असर, प्रतिशत में इजाफा बीजेपी को देखने को मिल सकता है। अब इसको समझिए कि ये जो तीन समुदाय जिनका मैंने नाम लिया, ये कौन है? मतुआ, राजवंशी और नामशूद्र। ये तीन समुदाय जो CAA से लाभान्वित होने जा रहे हैं, आखिर कहाँ कहाँ पर इनकी बाहुल्यता है, कहाँ ये ज़्यादा तादाद में है और कैसे इनका असर लोकसभा की सीटों पर होगा। देखिए, मतुआ जो है वो हिंदू शरणार्थी हैं जो कि पाकिस्तान और बांग्लादेश से विस्थापित होकर वो हिंदुस्तान में आके बसे और इनकी तादाद कितनी है, नंबर्स कितनी हैं, ये एग्जैक्टली डेटा किसी के पास नहीं है। लेकिन कहा यह जाता है कि जो राज्य की आबादी है, यानी पश्चिम बंगाल में जो आबादी है, उनमें इनकी जो संख्या है वो करीब 10 से 15 प्रतिशत की है, यानी एक बड़ी आबादी इनकी है। और राज्य के पांच ऐसे लोकसभा के क्षेत्र हैं, सीटें ऐसी हैं जहां पर सीधा सीधा मतुआ समुदाय के लोगों का असर होता है, उनकी वोट का असर देखने को मिलता है। अब 2019 में जो चुनाव हुए थे उनमें से बीजेपी को पांच में से यहाँ पर दो सीटों पर जीत मिली थी। अब राजवंशी समुदाय भी है और नामशूद्र समुदाय भी है, हालांकि इनकी संख्या मतुआ के मुकाबले कम जरूर है, लेकिन ये भी एक बड़ी भूमिका निभाते हैं और CAA के लागू होने से इन्हें भी फायदा होने जा रहा है। अब इनकी जो बाहुल्यता है उनमें से तीन ऐसी सीटें थी जिसमें 2019 के चुनाव में बीजेपी ने जीत हासिल की थी। 40 लाख के करीब इनकी आबादी बताई जाती है। ये जो दो समुदाय हैं ये करीब 40 लाख के आसपास हैं और जलपाईगुड़ी, कोच बिहार और बलूरघाट के इलाके में ये बसे हुए हैं। तो 2019 के लोकसभा के चुनाव के जो नतीजे आए थे उसके आधार पर ये दावा है कि उत्तरी 24 परगना का जो जिला है वहां पर जो लोकसभा की सीटें हैं उनमें भी बीजेपी ने बढ़त बनाई थी। अब यहाँ पर आप ये भी समझिए कि विधानसभा की यहाँ पे 33 सीटें हैं और यहाँ पर नाडिया का भी जिक्र करना पड़ेगा जहां पर बीजेपी बढ़त बना सकती है। अब जब वादा किया गया था आ, मैन, आ, अपने मैनिफेस्टो में बीजेपी ने जब पहली बार वादा किया था कि वो CAA लेकर आएगी, तब इसका असर चुनाव में दिखाई दिया था। उसके बाद CAA को पारित जरूर करा लिया गया था लेकिन लागू नहीं किया गया, जिसके बाद विधानसभा के चुनाव हुए। तो विधानसभा के चुनाव में यहाँ पर असर देखने को मिला उल्टा, यानी कि बीजेपी को फायदा नहीं हुआ। पहले आपने वादा किया था लोकसभा चुनाव से पहले, तो यहाँ पर सीधा सीधा वोट में इसका असर देखने को मिला। लेकिन जब विधानसभा के चुनाव हुए, आपने CAA पास जरूर कराया था लेकिन लागू नहीं किया, तो उल्टा असर देखने को मिला। और अब ऐसे में जब 2024 का चुनाव ठीक सामने है तो ऐसी आठ लोकसभा की सीटें जो सीधे सीधे CAA से प्रभावित होने जा रही है पश्चिम बंगाल में, इसीलिए कहा जा रहा है कि जो CAA लागू किया गया है अब उसका असर वोट में दिखाई देगा और सीधे सीधे यहाँ पर बीजेपी को एक बड़ी बढ़त इन तमाम सीटों पर पश्चिम बंगाल में मिलेगी।